जय हिंद। BajrangiStudypoint में आप सभी का स्वागत है। हमने स्टैटिक जीके की एज सीरीज स्टार्ट कर दी है, जिसका आज ये पहला वीडियो यानी पार्ट वन है। स्टैटिक जीके होता क्या है? तो स्टैटिक जीके वो फैक्ट्स होते हैं जो हमेशा सेम रहते हैं, यानी कभी बदलते नहीं हैं, और किसी भी एग्जाम में इनका रोल अच्छा खासा होता है। वो आप चाहे एसएससी ले लें, यूपी ट्रिपल एससी ले लें, आरआरबी ले लें या आरओ आरओ ले लें। इस बार जो आरओ आरओ का पेपर हुआ था, इसमें भी स्टैटिक जीके का अच्छा खासा रोल था। और जो बीएड का एंट्रेंस एग्जाम होता है, यूपी पुलिस हो या एसआई हो या कोई भी अन्य एग्जाम हो, उसमें you static GK हमेशा पूछा जाता है। और स्टैटिक जीके ऐसा टॉपिक है जिसे याद करना ही होता है, क्योंकि जैसे हिस्ट्री है, ज्योग्राफी है, पॉलिटी है, इकोनॉमी है, इसे तो हम लोग समझ सकते हैं, लेकिन स्टैटिक जीके हमेशा याद करने वाला सब्जेक्ट रहा है। तो उसी को ध्यान में रखते हुए मैंने ये सीरीज़ स्टार्ट की है स्टैटिक जीके वाली, जिसमें आज हम लोग unesco साइट के बारे में पढ़ेंगे कि India me Total kitni world heritage site हैं, और जितनी हैं तो भारत की सभी बयालीस unesco विश्व धरोहर स्थल सूचियों को हम लोग एक एक देखेंगे, क्योंकि एग्जाम में हमेशा ये पूछा जाता है कि ये, ये हेरिटेज साइट कब शामिल की गई थी या ये कहाँ पर है। जैसे अजंता है और ये हम्पी है, हुमायूं का मकबरा है और सूर्य मंदिर है, इन सब के बारे में हम लोग चर्चा करने वाले हैं। और ये टॉपिक बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है क्योंकि ये सीरीज़ ही काफ़ी बेहतरीन है। तो आप लोग तैयार हो जाएं इस सीरीज़ को समझने के लिए या याद करने के लिए। उससे पहले जो हमारे चैनल पर पहली बार आया हो, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, ताकि जब स्टैटिक जीके सीरीज़ का पार्ट टू अपलोड हो तो आप सब तक नोटिफिकेशन पहुंच जाए। और जिसने हमारे टेलीग्राम को ना ज्वाइन किया हो, हमारे टेलीग्राम को ज्वाइन कर सकता है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दे दिया गया है। BajrangiStudypoint से हमारा टेलीग्राम चैनल भी है, उससे हमें जुड़ सकते हैं। और जिसको पीडीएफ चाहिए तो भी हमें बताइएगा, वो हमारे टेलीग्राम चैनल पर आपको उपलब्ध करा दी जाएगी। तो शुरू करते हैं अपने वीडियो को। सबसे पहले ये जानेंगे कि unesco होता क्या है। unesco यूनाइटेड नेशन के अंतर्गत एक संस्था है। यूनाइटेड नेशन आपने पढ़ा ही होगा, संयुक्त राष्ट्र के अंतर्गत एक संस्था है और इसका पूरा नाम है United Nation Educational Scientific and Cultural Organisation. और ये संयुक्त राष्ट्र का एक भाग है, यानी यूएन का ही एक अंडरटेकिंग है। और स्टैटिक जीके में यूनाइटेड नेशन भी एक अच्छा खासा टॉपिक है, इसे भी हम लोग आने वाले वीडियोस में कवर करेंगे। तो फिलहाल इस पे फोकस करते हैं कि unesco का पूरा नाम है United Nation Educational Scientific and Cultural Organisation और ये यूएन का एक भाग है और इसका मुख्यालय फ्रांस के पेरिस में है। कभी-कभी तो unesco का मुख्यालय भी पूछ लिया जाता है। तो इसका हेडक्वार्टर है पेरिस में। और unesco को स्टेब्लिश या गठित किया गया था 16 नवंबर 1945। दिन इतना इंपॉर्टेंट नहीं है जितना कि साल इंपॉर्टेंट है, क्योंकि साल पूछा जाता है कि unesco की स्थापना कब हुई, तो 1945 में इसकी स्थापना हुई थी। और इसके कार्य क्या हैं, तो शिक्षा, प्रकृति तथा समाज विज्ञान, संस्कृति और संचार के माध्यम से अंतर्राष्ट्रीय शांति को बढ़ावा देना। क्योंकि देखिए, जब वर्ल्ड वॉर सेकेंड खत्म हुआ था उसके बाद ही यूएन अस्तित्व में आया था, और यूएन इसलिए अस्तित्व में आया था ताकि तीसरा विश्व युद्ध अब ना हो पाए और तीसरा विश्व युद्ध को रोका, रोका जा सके।
तो यूनाइटेड नेशन के अंतर्गत जितनी भी एजेंसियाँ हैं वो सब शांति को बढ़ावा देने का काम करती हैं और पूरे वर्ल्ड को एक फैमिली की तरह ट्रीट करती हैं। और unesco का उद्देश्य क्या है? तो इसका उद्देश्य है शिक्षा और संस्कृति के अंतर्राष्ट्रीय सहयोग से शांति और सुरक्षा की स्थापना करना। यानी unesco का काम भी यूनाइटेड नेशन का काम ही है कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर एजुकेशनल और साइंटिफिक और कल्चरल सुरक्षा की स्थापना करना है। तो ये तो रहा unesco के बारे में कि इसका पूरा नाम क्या है। इसमें इंपॉर्टेंट दो तीन चीज़ें हैं unesco के बारे में कि इसका पूरा नाम क्या है, इसका मुख्यालय कहाँ है और इसकी स्थापना कब हुई थी। तो पूरा नाम आपको पता ही है, United Nation Educational Scientific and Cultural Organization. Headquarter है फ्रांस के पेरिस में और इसका गठन हुआ था 1945 में और ये यूएन के अंडर एक इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है। तो चलिए अब आगे बात करते हैं कि India में unesco की कितनी साइट्स हैं और, और उनको किस वर्ष साइट्स का दर्जा मिला था। ये डेटा हमने unesco की साइट वेबसाइट से ही लिया है जो आपके सामने उपस्थित है। इसमें हमने बाईलिंगुअल लिया है, एक तरफ तो इंग्लिश है और दूसरा ये आगे हिंदी में भी आपको दिख जाएगा। तो आपको इसकी टेंशन नहीं लेना है कि सर हिंदी में है या इंग्लिश में नहीं है, या इंग्लिश में है तो हिंदी में नहीं है। हमने बाईलिंगुअल इसको प्रोवाइड करा दिया है। तो unesco की वेबसाइट से अब तक, आज तक India में जो टोटल साइट हैं वो बयालीस साइट्स हैं unesco की वर्ल्ड हेरिटेज में India की, जिसमें चौंतीस कल्चरल साइट्स हैं, यानी चौंतीस कल्चरल साइट हैं, चौंतीस कल्चरल यानी सांस्कृतिक साइट हैं और सात नेचुरल साइट्स हैं जिन्हें प्राकृतिक साइट्स बोला जाता है और एक मिक्स्ड साइट है। सबको हम लोग कवर करने वाले हैं with English and Hindi language both में। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहली जो unesco की साइट थी वो आगरा का किला थी, जो कि उन्नीस सौ तिरासी में unesco की वर्ल्ड हेरिटेज साइट में शामिल किया गया था। और आगरा के किले के साथ साथ अजंता और एलोरा की गुफाओं को भी उसी में शामिल किया गया था। तो स्टार्ट करते हैं कि आगरा का किला भी unesco की हेरिटेज साइट है, अजंता की गुफाएँ भी, और नालंदा, नालंदा में जो यूनिवर्सिटी थी वो भी है, और सांची में जो बौद्ध स्मारक है वो भी है इसका हिस्सा। फिर चंपानेर में जो पार्क है वो भी इसका हिस्सा है, और छत्रपति, छत्रपति शिवाजी जो टर्मिनस है वो भी है, और गोवा का चर्च भी है, और धोलावीरा जो कि एक हड़प्पा की साइट है वो भी इसमें विश्व धरोहर सूची में आता है, और एलिफेंटा की गुफाएँ, एलोरा की गुफाएँ, फतेहपुर सीकरी और महान जीवित चोल मंदिर भी इसका एक पार्ट है, जिसे इंग्लिश में चाहिए है यहाँ पर इंग्लिश में भी दे दिया गया है। आप लोग अपनी अपनी कन्वीनियंस के हिसाब से लैंग्वेज चूज़ कर सकते हैं। फिर आगे हम्पी में जो स्मारकों का समूह है उसे भी शामिल किया गया है, और महाबलीपुरम में जो टेम्पल हैं उन्हें भी शामिल किया गया है, और पदत्तकल में जो मॉन्यूमेंट्स हैं उनको भी शामिल किया गया है, राजस्थान में जो पहाड़ी के किले हैं उन्हें भी शामिल किया गया है, और अहमदाबाद जो शहर है उसे भी शामिल किया गया है, हुमायूं का मकबरा जो दिल्ली में है उसे शामिल किया गया है, जयपुर शहर जो कि राजस्थान की कैपिटल है उसे भी शामिल किया गया है। और काकतीय मंदिर जो तेलंगाना में है, रामप्पा मंदिर भी उसे कहते हैं, उसको भी इंक्लूड किया गया है। और खजुराहो टेम्पल बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट, बहुत ज़्यादा पूछा जाता है। और बोध गया में महाबोधि मंदिर परिसर, इसे भी शामिल किया गया है। और भारत की पर्वतीय रेलवे को भी साइट्स का दर्जा मिला है। और कुतुब मीनार और उसके मॉन्यूमेंट्स, उनको भी दर्जा मिला है। और रानी की वाव जो कि हम शायद 200 की नेट नोट पे देखने को मिलती है, वो रानी की वाव को भी शामिल किया गया है। और वही चीज़ यहाँ पर इंग्लिश में दी गई है, group of monuments at Hampi, Mahabalipuram के टेम्पल और पदत्तकल मॉन्यूमेंट्स और hill forts of Rajasthan, historic city of Ahmedabad, Humayun tomb Delhi, Jaipur Rajasthan और रामप्पा टेम्पल तेलंगाना, खजुराहो टेम्पल और महाबोधि टेम्पल जो कि बोधगया बिहार में है, और mountain railway of India, Qutub Minar और रानी की वाव। फिर रानी की वाव तक तो हम लोग कर चुके हैं। उसके बाद लाल किले को भी शामिल किया गया है, लाल किले के परिसर को, और भीमबेटका के रॉक शेल्टर को भी शामिल किया गया है, और होयसेला होयसाल्स के टेम्पल को अभी 2023 में जल्दी ही शामिल किया गया है, और शांति निकेतन, इन दोनों को एक साथ शामिल किया गया है unesco की WORLD HERITAGE SITE में। यानी जो अभी लेटेस्ट हैं वो होयसाल के मंदिर हैं और शांति निकेतन, इन दोनों को अभी शामिल किया गया था, और ये दोनों लेटेस्ट हैं अब तक की। फिर सूर्य टेम्पल कोणार्क में जो उड़ीसा के है उसे भी शामिल किया गया है, ताजमहल को भी शामिल किया गया जा चुका है। और यहाँ पर ले कोबुर्जिये का वास्तुकार्य शिल्प है, जिन्होंने आधुनिक आंदोलन में योगदान दिया था, उन्होंने एक आर्किटेक्चर बनाया, उसको भी शामिल कर लिया गया है। और जंतर मंतर जयपुर में है, उसे भी शामिल किया गया है। और मुंबई के विक्टोरियन गोथिक और आर्ट डेको एम्बलेम को भी शामिल किया गया है। आइए इंग्लिश में भी देख लेते हैं। रेड फोर्ट कॉम्प्लेक्स को भी शामिल किया गया है, और रॉक शेल्टर भीमबेटका में, और होयसाल्स के टेम्पल और शांति निकेतन को भी जल्दी शामिल किया गया है। सन टेम्पल जो कि कोणार्क में है, ताजमहल और architecture works of Le Corbusier को शामिल किया गया है, और जंतर मंतर जयपुर में इसको शामिल किया गया है, और विक्टोरियन गोथिक आर्ट को जो कि मुंबई में है उसे शामिल किया गया है। तो इस तरह हमारी ये सैंतीस, सॉरी सैंतीस नहीं चौंतीस, इस तरह हमारी चौंतीस जो कल्चरल साइट्स हैं यानी जो सांस्कृतिक साइट्स हैं वो हमारी कंप्लीट हो चुकी हैं। और अब आती हैं नेचुरल साइट्स का नंबर, प्राकृतिक साइट्स का नंबर। तो ये है हमारी सात प्राकृतिक नेचुरल साइट्स, जिसमें great Himalayan national park conservation area आता है, 2014 में शामिल किया गया था। काजीरंगा नेशनल पार्क को भी शामिल किया गया है, और केवलादेव नेशनल पार्क को भी शामिल किया गया है। मानस वाइल्ड लाइफ सेंचुरी को भी शामिल किया गया है। अच्छा, इन्हें नेचुरल क्यों बोला जाता है? क्योंकि ये नेचुरली ही बनी है, इन्हें खुद से या अलग से बनाया नहीं गया है। और वो सांस्कृतिक क्या थी? सांस्कृतिक जो किसी न किसी न किसी का आर्किटेक्चर हो या वास्तुकला हो या कला शिल्प हो, उसी को शामिल किया गया है। और ये हमारी नेचुरल साइट्स हैं। तो काजीरंगा, केवलादेव, मानस और नंदा देवी, जिन्हें वैली ऑफ फ्लावर्स बोला जाता है, उन्हें उसे भी शामिल किया गया है। सुंदरबन नेशनल पार्क, उन्हें भी शामिल किया गया है, और वेस्टर्न घाट्स को भी शामिल किया गया है। तो इस तरह चौंतीस कल्चरल साइट्स हैं और ये सात नेचुरल साइट्स कंप्लीट हो चुकी हैं और एक मिक्स्ड साइट बची है जिसे कंचनजंगा नेशनल पार्क बोला जाता है, जिसे 2016 में शामिल किया गया था। आइए हिंदी में भी देख लेते हैं कि प्राकृतिक वो सात कौन से हैं। ग्रेट हिमालयन नेशनल पार्क है, काजीरंगा नेशनल पार्क है, केवलादेव नेशनल पार्क है, मानस वन्यजीव अभ्यारण्य है, नंदा देवी और फूलों की घाटी राष्ट्रीय उद्यान है, सुंदरवन राष्ट्रीय उद्यान है और पश्चिमी घाट्स को भी शामिल किया गया है और मिश्रित में कंचनजंगा राष्ट्रीय उद्यान को शामिल किया गया है। ये बहुत पूछा जाता है कि mixed UNESCO world heritage site कौन सी है, तो मिक्स्ड है हमारी कंचनजंगा राष्ट्रीय उद्यान या कंचनजंगा नेशनल पार्क, जिसे 2016 में इस्टेब्लिश किया गया था या शामिल किया गया था। तो इस तरह हमारी बत्तीस नहीं चौंतीस कल्चरल साइट्स और सात प्राकृतिक साइट्स और एक मिश्रित साइट, इस तरह हमारी टोटल बयालीस साइट्स हो गई हैं जो अब तक शामिल की जा चुकी हैं unesco में। और अब का जो ट्रेंड चला है वो ये चला है कि देखिए इसमें कुछ नेशनल पार्क भी हैं जो हेरिटेज साइट हैं, और अब के जो पेपर पूछे जाते हैं उसमें ये पूछा जाता है कि कौन सा नेशनल पार्क या कौन सा वन्यजीव अभ्यारण्य unesco की हेरिटेज साइट में शामिल नहीं है। तो ये हम लोग कब बता पाएंगे? जब हमें पता होगा, और ये सब आपको तभी पता होगा जब आप ये सब याद करेंगे। तो मैंने सभी की सभी बयालीस unesco sites आपके सामने रख दी हैं और मैंने unesco की वेबसाइट से इनको डाउनलोड किया है, और जिसको पीडीएफ चाहिए होगा वो हमारे टेलीग्राम से जुड़ के पीडीएफ डाउनलोड कर सकता है। और नेक्स्ट वीडियो हमारा किस टॉपिक पे होना चाहिए, किस स्टैटिक जीके पर होना चाहिए, ये आप हमें कमेंट करके बताइएगा। जिसके ऊपर ज़्यादा कमेंट होंगे उसे ही मैं नेक्स्ट टॉपिक में कवर करूंगा। बाकी आपको ये सीरीज़ कैसी लगी हमें कमेंट में बताइएगा, और वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक कर दें, चैनल पर पहली बार आए हों तो सब्सक्राइब कर लें, ताकि स्टैटिक जीके की नेक्स्ट वीडियो आए तो आप सब तक तुरंत नोटिफिकेशन पहुंच जाए। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।